तो स्वागत है आप सभी का अग्यापन एकेडमी के इस नए और लड़ेस्ट वीडियो में आज के इस वीडियो में हम लोग 10th क्लास के उर्दू का चैप्टर नमबर जो 7 है नाम है रया जिसके राइटर है सरसेयद एहमद खां जी हां तो इस चैप्टर को आप लोगों में पहले वाले वीडियो में पढ़ा चुकी हूं अगर चैप्टर नहीं पढ़ें तो जरूर पढ़ लिजेगा एकड़म अच्छे तरीके से एक्स्प्लानेशन के साथ बहुत थी जबर्दस तरीके से चैप्टर कमफ्लीट कराई थी तरसे यह द्रमत के बारे में जितना भी पढ़ेंगे तो जितना भी अब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव कोशन आज के इस वीडियो में आप लोग को कराने वाली हूं सारे कोशन का इंसर आप लोग खुद से दे पाएंगे ठीक है तो समझ में तो आप लोग को आहीं गया होगा कि आज कि इस वीडियो में 10th क्ल को दबाले ताकि मेरी रोज आने वाली वीडियो का आप तक सबसे पहले पहुंचेगा और शेयर कर दे अपने परोसी अपने दोस्ते पास जिनना ज्यादा हो सकते आप लोग के इस वीडियो का लाव उटा सके और उसके चांद साथ वीडियो को लाइक भी जरूर करें चले कोशन बहुत बार रिपीट होकर आप लोगे एक्जाम में पूछा गया है सेकेंड कोशन ऑन दे स्क्रीन आप लोगे स्क्रीन के उपर आ चुका है कि सरसेद एहमद के वालिद का नाम क्या था सरसे एहमन खाह कि पिटा जी का नाम बताना है तो इसका सही जवाब हो जाएग मिर्तकी मिर्तकी और मिर्तकी दोनों एक ही साथ दिया गया है लेकिन इसका आपसा नंबर भी हो जाएगा मिर्तकी आप लोगे बुक में मिर्तकी ही दिया है तो ध्यान रहे अगर मिर्तकी देगा और मिर्तकी दोनों एक साथ देगा ना तो मिर्तकी नहीं होगा मिर्तकी होग क्योंकि आप लोग के बुक में भी अनली मीर्ट तक ही दिया है ठीक है तो यह इंपोर्टेंट है चलिए आगे बढ़ते हैं तीसरा सवाल सरस्यद का कौन सा मजमून आपके निसाब में शामिल है यानि की सरस्यद का कौन सा निबंद आप लोगे सिलबस में बुक में तो है र सरा आप लोगो पता चलेगा कि आप लोग कितना उब्जेक्टिब कोशन और पार रहें और कितना नहीं बता पार हैं इस लोग को पता चल जाएगा ठीक है चलिए देखते हैं चार्ड नम्र कोईशन सरस्यद की वफात कब हुई तो इनकी वफात यानिकी मौत हुई थी जीम दाल करके दिया गया है आप लोग इसको ये भी सीडी करके समझें पांच नमबर सवाल कि सरस्यद के वालिदा यानि की ना मा का नाम बताना है तो है अजीज उन्य सा बेगम और सी सरस्यद ने अलिगर में कौन सा अधारा कायन किया तो मुस्लिम इनरसिटी जो की आगे च नाम अजीज उन्य सा बेगम और कौन सा मजमून यानि की निबंध हम लोगों के बुक में है तो वह रहा नाम का निबंध मजमून मुखतर सवालात यानि की शौट टाइप कोश्टन सबसे पहला सवाल कि सरस्यद के जिन्दगी के बारे में पांच जुम्ले लिखिए मॉस कीजिएगा वैसे सरस्यद इमदखा के बारे में सारे में आप लोगो बता भी चुकी हूँ आप लोग चाहें तो अपने लवजों में लिख सकते हैं लेकिन अपने ख्यालात को जाहिर करने के लिए जरूरी है कि आप लोगों के पास लवज हो लवज का भंडा रहेगा तो आप लोगो बहुत यसी तरीके से लिख पाएंगे तो यहां पर लवजों को पकड़ने की कोश्च कीजिएगा जो यहां पर जवाब में लिखा हुआ है देखिए जवाब में लिखा है कि सरस्यद एमदखा की शक्षियत को हिंदुस्तान में तारीखी हैस्यत हासिल है इनक सरस्यद की मौरिस शाह जहां के जमाने में हिंदुस्तान है देखिए याद रखिएगा सरस्यद एमदखा के पिताजी का जिंदकाल है वो बच्पन में ही हो गया था और मुगलिय दरबार में बड़े होदे पर फाइस हुए थिर सरस्यद एमदखा और इनके वालिदा जो ह जो है ना यह बहुत ही खुबसूरती से निभाया मतलब पिता जी का तो बच्पन में इंतकाल हो गया था लेकिन मा अपने फर्ज को नहीं भूली बहुत ही अच्छी तालिम और तर्वियत अपने बेटे को दी और सरस्यद जो है ना तालिम से फरागत के बाद इस इंडिया दिख्षक्री मुशलमण निर्सी के नाम से मश्यूर हुआ वह तो इस तरह आप लोग चाहे तो उनसर लिख सकते हैं नहीं तो आप लूग अपने अलफाज में अपने लफजों में लिख सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है दूसरा सवाल के दर जान 알फाज को जुम्लो में इस मिले लवस्ट है मोती मोती चमकीला एच से पता चल रहा है कि मोटी क्या है एक मुझकर लवस मतलब किताब मेरी किताब घुम हो गई इस से पता चल रहा ह estab carrying मौनटद रहा है वक्त मेरे काम का वक्त हो गया है तो हो गया है लास में क्या है हो गया है यानि कि वक्त क्या है मुझकर है पुलिंग है नाम तुम्हारे वालिद का नाम क्या है या फिर तुम्हारा नाम क्या है इस तरह पूछा जाता है ना तो नाम क्या है यह भी मुझकर ही है कलम मेरा कलम ल के बारे में पांच जम्रे लिखिए मजमून नसर की एक किस्म है उर्दों में मजमून निगारी की रिवायत सरसियत से शुरू होती है मजमून में किसी खास मौजू पर सेरहासिल बहस किया जाता है मजमून मुक्तसर भी होता है और तवील भी होता है जरूरत और हालात के मता काबिक मजबून लिखा जाता है मजबून नगारी में काफी वसात और तनू है मजबून नगारी में में यह मगतरिफ नौईद मुख्तरिफ नौइद क Champ लूगा हो सकते हैं आ चुका है सरसेयद के अद्वी खिदमाद पर एक मजमून लिखे सरसेयद अद्वा के बारे में लिखना है उनकी अद्वी खिदमाद मतलब किस तरह से वह आदब को आगे बढ़ाने के लिए किस तरह से खिदमत ही है यह रैक्षी जापलों को बताना है चलिए देखते हैं जवाब जज्द उर्दू नसर के तारीख में तरस्यद की खिदमात नाकाबिलय फरमोश है बलों कि सरसेयद अद्वा के नसरे खिदमात की पेश नजर उन्हें बाबा-ई-उर्दू नसर भी कहा जा सकता है मतलब कि नसरे खिदमात के पेस नजर अगर बात की जाए तो श् रूम मरूजा की तहसील से फारिग होने के बाद सरसेद अमद खाने अंग्रेजों की मुलाजमत के दौरान ही 1862 में गाजी पूर में अंजमन साइंटिफिक सुसाइटी कायम किया फिर जदीद तर्ज तालिन का जाइजा लिए जाइजा के लिए सरसेद ने लंदन का सफर किय और वापसी के बाद अलिगड में रिसालत तहजेब अखलाक जारी किया इस वक्त तक एक इल्मी महौल कायम हो चुका था इसलिए 1877 में अलिगड में ही मुहमडन एंगलो औरियंटिल कालेज कायम किया जो बाद में तरकी करके सरसेद की वफात के बाद उन्हें सब 20 में अल सब्सक्राइब लिख सकते हैं और नहीं तो अपने अर्फास में लिख सकते हैं ठीक दूसरा सवाल है कि जहर निसाब मजमून रया का मरकजी ख्याल पेश कीजिए रहा नाम का जो मजमून है निबंद आप लोग में पढ़ना है उसका मरकजी ख्याल बताना है आप बोल सकत का एक इसलाही किस्म का मजमून है जिसमें मजमून निगार ने रया की हकीकत और उसके नुक्सानात के बारे में तफसील से रोशनी डाला है चनाच उन्हें रया की मफ़ूम को वाज़ा करने के लिए कहा है कि रया का मतलब सिर्फ दिखावा ही नहीं और नहीं उसका दाखली शक्सियत में जो शुकूक और शुबात और गलत फैमिया पाई जाती है उसी दाखली की फ्याद को दरसल रया कहते हैं बाद वकात ऐसा भी होता है कि किसी अच्छे खासे इंसान को कोई दोस्त जूटी तारिफ करके रया में मुबतला कर देता है और कभी ऐसा होता है कि दुश्मन किसी इंसान की खुवियों को अब बना कर पेश करता है और से एक जहनी करभ में मुबतला कर देता है नतीजा ही होता हैकि अच्छा खासा इंसान बेuntमादी का शिकार होकर अच्छे कामों को अन्जाम दही से महरूम हो जाता है रिया एक ऐसी जहनी बिमारी है कि जब या किसी की शक्सियत में दाखिल हो जाती है तो उसके तमाम अच्छे आमाल को बेमकसद बना देती है और नेक वबद की तमीज को भी खत्म कर डालती है यह जो रहा है ना एक ऐसी जहने बिमारी है जो कि किसी भी शक्सित में अगर दाखिल हो जाती है किसी भी इंसान के अंदर यह रहा नाम की भीमारी पनप जाती है ना तो वह इंसान की जो अच्छे आमाल है अच्छे कर्म है वह बिलकुल भी भूल जाता है वह इंसान मतलब उसके अच्छे आमाल को बेमकसद बना देती है और नेकोबद में इनसान पर्क करना भूल जाता है वो नेकोबद में पर्क नहीं कर पाता क्या सभी है और क्या गलत है ये पहचान नहीं पाता है ठीक है यह लंबा चुड़ा आप लों को एंसरल लिक देना है चलिए तो यहाँपर यह लास्ट की कुष्ट्टν था सरस्याद अम्रखा ने रहा कि इस नफसियाती कश्मा कर्स बचने के लिए बचने और दोस्त वदुश्मन के अलग-अलग हत्यारों से इफाज़त के लिए चंद ऐसे असूल वज़े किये हैं जिन पर आमल करके हम अपनी जिन्दगी को पुरसुकून बना सकते हैं और अपनी अपने जिन्दगी में पुरसुकून बना सकते हैं और अपने शक्षित को मुकमल बना सकते हैं ठीक है तो यह लंबा चौड़ा आप लोग इंसर चाहे तो आप इतना लंबा चौड़ा लिख सकते हैं नहीं तो कोई दिक्कत ही नहीं आप इसको शौट करके चोटा कर सकते ह आप लोग अपने हिसाब से अपने लफजों में लिख सकते हैं ठीक है तो आई होप आप लोग को आज किस वीडियो में जितना भी कोशन इंसर कराई सारा हर एक समझ में आया होगा यहां पर फाइनली हो जाता है अबजेक्टिव प्लस सब्जेक्टिव कोशन का एंसर पू करें अब तक लाइक करें जितना वसके अपने दोस्तों के पास बटावर शेयर कर दें तो जानल को सबस्क्राइब सरूर कर लिजिएगा और नोटिफिकेशन बेलको दबाद लेना हैं चलिए आज किसी वीडियो को यहें पर इंड़ करते हैं फिर में अगले वीडियो में अबले टॉपिक के साथ तब तक के लिए जाहिंद और खुदा हाफिज